नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आप लोगों ने Yes Bank Limited में अपने पैसे को निवेश किया है या निवेश करने की सोच रहा है, क्योंकि क्वार्टर फोर के बाद Yes Bank Limited में एक नया तूल पकड़ता जा रहा है और एक नया ट्रेंड चल रहा है कि क्या Yes Bank ख़त्म हो जाएगा, क्या Yes Bank का शेयर पाँच रुपये पे आ जाएगा। क्योंकि जिस तरह से ब्रोकिंग एजेंसियां अपना टारगेट दे रही हैं और जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक्सिस बैंक लिमिटेड से बेचने के, क्योंकि एक्सिस बैंक लिमिटेड ने अपना स्टेक कम किया है Yes Bank Limited में, तो इससे जो है मार्केट में गिरावट का दौर चालू है और इस गिरावट का मेन वजह इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स हैं, क्योंकि क्वार्टर फोर के रिजल्ट में बैंक को हैवी नुकसान हुआ है। पिछले साल की तुलना में इस साल जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। इसी के चलते जो है बैंक में गिरावट जारी है। लेकिन इस गिरावट के बीच हमारे जो रिटेल निवेशक हैं वो घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं। जो लोग पहले बोलते थे कि सर मैं Yes Bank Limited को कुछ भी हो जाए मैं पाँच सालों तक नहीं बेचूंगा, दस सालों तक नहीं बेचूंगा, आज वो वो जो है अपनी हिम्मत हारते हुए दिखाई दे रहे हैं और Yes Bank Limited में धीरे धीरे अपना माल बेच रहे हैं। जैसे जैसे Yes Bank Limited में गिरावट आ रही है, रिटेल निवेशक यहाँ पर अपना बोरिया बिस्तर समेटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसकी मेन वजह क्या है दोस्तों, सारी चीज़ों को कवर करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहले एक्सिस बैंक लिमिटेड का Yes Bank Limited में स्टेक था 2.39% का स्टेक था दिसंबर 2020 के क्वार्टर तक, लेकिन मार्च 2021 से पहले यानी जनवरी फरवरी मार्च ये जो इस साल के जो क्वार्टर वन यानी क्वार्टर फोर के जो नतीजे आए हैं, इससे पहले इसने अपना स्टेक घटा दिया है और अब Yes Bank Limited में इसका स्टेक 1.96% है, लेकिन इससे पहले 2.39% था। क्योंकि इस स्टेक कम करने की मेन वजह दोस्तों सैंतीस सौ अट्ठासी करोड़ का नेट लॉस हुआ है इस जनवरी मार्च के क्वार्टर में Yes Bank Limited को, जिसके कारण जो है जो मार्केट के जो ब्रोकर हैं वो सेल कॉल दे रहे हैं और लगातार बैंक जो है नीचे की ओर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि जब बैंक नीचे जाएगा तो लोग घबराएंगे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है Yes Bank Limited में। मैंने भी शेयर लिया है, उसमें मुझे नुकसान हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत है कि जो मार्केट की जो रिसर्च फोरम है, जो रिसर्च कंपनियां हैं, जैसे कि E M K global limited, E M K global limited हमेशा Yes Bank Limited के पीछे पड़ा हुआ था। पहले इसने टारगेट दिया था छः रुपये का, फिर नौ रुपये का, अब इसने दिया है दस रुपये का। Icici Securities का टारगेट प्राइस है पंद्रह रुपये का, Nirman Bang का टारगेट प्राइस है दोस्तों बारह रुपये का। वहीं पे कोटक सिक्योरिटीज़ का जो है टारगेट प्राइस है बारह रुपये का, यानी कि बारह रुपये और दस रुपये के बीच में ज़्यादातर कंपनियों का जो है, जो ब्रोकिंग कंपनियां हैं उनका टारगेट प्राइस है। और वो टारगेट प्राइस किस बेसिस पे दे रहे हैं, सेल कॉल दे रहे हैं। उनकी यहाँ पर रेटिंग Yes Bank Limited में सेल कॉल की है। तो इससे जो है मार्केट में एक पैनिक माहौल बना हुआ है और बैंक में लगातार गिरावट हो रही है और उस गिरावट में जो है लोग घबरा कर जो है यहाँ पर शेयर बेचते हुए दिखाई दे रहे हैं और नया इन्वेस्टर अभी Yes Bank Limited में हाथ नहीं डाल रहा है, क्योंकि वो जानता है कि उसको जो है कब एंट्री लेनी है। जब चारों तरफ अफरा तफरी मची होगी उसी समय बड़ा ऑपरेटर इसमें अपना माल डालेगा और बड़ा मुनाफा यहाँ से कमा के जाएगा, क्योंकि उसको पता है कि मार्केट की नस उसको पती है, पता है। और हम लोग क्या है कि जैसे ही गिरावट आती है घबरा जाते हैं। तेरह रुपये पे लिए, चौदह रुपये, पंद्रह रुपये पे लिए, तेरह रुपये पे आ गया, अब क्या करें यार, दो रुपये एक शेयर के पीछे। तो इससे जो है उनका जो पोर्टफोलियो है दस से परसेंट पंद्रह परसेंट का यहाँ पर रेट चल रहा है। तो इसे रिटेल निवेशक घबराए हुए हैं। लेकिन वहीं पर इसके M D and C E O mister Prashant Kumar लगातार जो है वादे पर वादे लिए जा रहे हैं और अपने निवेशकों को, अपने बैंक को मोटिवेट कर रहे हैं। उनका जो टारगेट है कि Yes Bank Limited का जो लोन बुक्स है, जो डिपॉजिट्स है, उसको जो है डबल किया जाए, यानी कि जो लोन बुक्स है रिटेल सेक्टर में, लोन सेक्टर में, उसको जो है तीन साल के अंदर अंदर जो है डबल करने का प्लान चल रहा है। इसके अलावा Yes Bank Limited जो है एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी एआरसी के थ्रू जो है बैंक में जितने भी बैड लोन्स हैं उसको रिकवर करने की कोशिश कर रहा है। हालांकि बैंक को जो है इसमें सफलता मिल भी रही है, लेकिन उम्मीद से कम मिल रही है, जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिल रहा है, क्योंकि एआरसी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के थ्रू Yes Bank Limited ने आरबीआई के सामने अपना प्लान पेश किया था, लेकिन आरबीआई ने रिजेक्ट कर दिया। लेकिन फिर 29 अप्रैल 2021 को दोस्तों आठ बजकर सैंतीस मिनट की न्यूज़ है, आप इकोनॉमिक टाइम्स ऑफ इंडिया पर जाकर चेक कर सकते हैं कि bad bank to get two lakh crore for defaulting companies loan, यानी कि इंडिया में जितने भी बैड बैंक्स हैं, यानी जितने भी बैंक्स हैं और उनके जो डिफॉल्टिंग कंपनियां हैं, जिन्होंने Yes Bank Limited या अन्य बैंकों से अपना कर, कर्जा लिया है और अपने आप को दिवालिया घोषित कर रहे हैं, उनसे दो लाख करोड़ रुपए की यहाँ पर रिकवरी की जाएगी। तो आप सोच सकते हैं कितनी बड़ी अमाउंट यहाँ पर दर्शाई गई है। और द इंडियन बैंक एसोसिएशन यानी कि आईबीए एक कमेटी होती है बैंकिंग सेक्टर का, जिसे हम बोलते हैं Indian bank association. Indian bank association ने दो लाख करोड़ रुपए यहाँ पर जो है बैड बैंक का चिन्हित किया है। और इतनी बड़ी अमाउंट यदि बैंकों में आती है तो इसके चलते जो है उन्होंने एसेट रिकंस्ट्रक्शन एआरसी के थ्रू जो है आरबीआई के सामने जो है अपना एक अप्रूवल, एक प्रोजेक्ट पेश किया है। और इसमें 102 कारपोरेट बैड लोन यानी कि 102 कारपोरेट बैड लोन को चिन्हित किया है, जिसमें 2 लाख करोड़ से ऊपर की जो है राशि पेंडिंग पड़ी हुई है, जिसमें Yes Bank Limited भी शामिल है। यानी Yes Bank Limited से जो लोग पैसे को निकाले हैं लोन के रूप में, उनकी भी सूची इसमें है। तो एआरसी के थ्रू जो है लगातार कोशिश की जा रही है कि बैंक में पैसे को वापस लाया जाए।
यानी कि सरकार भी इस कोशिश में लगी हुई है कि जितने भी बैड बैंक्स हैं जिनके ऊपर इतनी सारी प्रॉब्लम है उनको जो है कम किया जाए और 75 परसेंट का जो इनका जो वैल्यूएशन है, जो इनका एआरसी है, जो इनका npa है, npa उसको क्लियर कट किया जाए। यानी कि बैंकों के ऊपर से जो बैड वो लोन का जो एक तरह का दबाव है, जो प्रेशर है, उसको कम किया जाए। और इसके चक्कर में जो है बैंक जो है लगातार एक के बाद एक मीटिंग लेती हुई दिखाई दे रही है। और इस कोरोना पैंडेमिक में आपको पता होगा कि अभी दो तीन दिन पहले आरबीआई के गवर्नर्स ने अनाउंसमेंट किया था कि पचास हज़ार करोड़ रुपए का जो है फंड बैंकों को देंगे। तो ये भी एक रिलीफ भरी खबर है। इसी के कारण जो है मार्केट में दो दिनों से जो है थोड़ी बहुत उछाल आपको देखने को मिल रही है। लेकिन सारे शेयर्स भाग रहे हैं, सारे बैंकिंग के सेक्टर के शेयर भाग रहे हैं, लेकिन Yes Bank Limited जहां से कहानी शुरू हो रही है वहीं पर कहानी ख़त्म हो रही है, कोई तेज़ी नहीं। इसलिए नहीं क्योंकि Yes Bank Limited long term के पर्पज़ से है, शॉर्ट टर्म में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। मैं हर एक वीडियो में आपको बोलता हूं दोस्तों कि यदि आप लोगों ने Yes Bank Limited ने लिमिटेड में अपने पैसे को निवेश किया है तो शॉर्ट टर्म में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। या शॉर्ट टर्म में आप सोचते हैं कि आज हमने शेयर को बाई करके खरीदा, होल्ड किया, अगले हफ्ते जो है दो रुपया बढ़ जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा दोस्तों। अभी इसमें टाइम लगेगा क्योंकि बैंक एक मल्टी बैगर बैंक है, ये आपको भूलना नहीं चाहिए। कभी ये निफ्टी फिफ्टी का हुआ होता, निफ्टी फिफ्टी में इंक्लूड था, लेकिन आज ये निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में शामिल है। आपको करना क्या है, आपका जो विजन है, जो सोचने का तरीका है, जो जो Yes Bank Limited में जो निवेश का तरीका है, उसको लॉन्ग करना चाहिए। और नीचे कई लोग कमेंट भी करते हैं कि हाँ मैं पाँच साल तक बेचूंगा, तीन सालों तक बेचूंगा, चार सालों के बाद बेचूंगा, दस सालों के बाद बेचूंगा, लेकिन ये सबकी बस की बात नहीं है। कहने में और करने में अंतर होता है दोस्तों। जब आप ट्रेड लेते हैं उससे पहले आप अपने आप से प्रॉमिस करते हैं कि कुछ भी हो जाए मैं जो हो इस शेयर को घाटे में नहीं बेचूंगा। लेकिन जैसे ही आपका पोर्टफोलियो 10 से 15 परसेंट के रेड सिग्नल में आ जाता है, आपके अंदर एक घबराहट होने लगती है कि अरे यार ये तो 10 परसेंट है, कहीं ऐसा ना हो कि डूब जाए। ऐसी भावना आपके अंदर आती है और जैसी ही ये भावना आपके अंदर आती है आप जो है फटाफट माल बेचने लगते हैं और वहीं से जो है ऑपरेटर आपका फ़ायदा उठाना चालू करता है। आज की डेट में 10 पैसे का गैप अप ओपनिंग हुआ, तेरह रुपये पैंसठ पैसे से ओपन हुआ और वहाँ से लगातार नीचे की तरफ गया, तेरह रुपये तीस पैसे आज Yes Bank Limited ने आज अपना लो बनाया। लेकिन सबसे मज़ेदार बात, पिछले एक महीने में सबसे ज़्यादा डिलीवरी आज की डेट में उठाई गई है। आज की डेट में बात करें नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर इसके कारोबार की, तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर आज की डेट में नौ करोड़ सतासी लाख छियासी हज़ार पाँच सौ संतानवे की क्वांटिटी में Yes Bank Limited में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से पाँच करोड़ अट्ठारह लाख तिरानवे हज़ार सात सौ तिहत्तर की क्वांटिटी में Yes Bank Limited में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन बावन दशमलव तिरपन परसेंट के करीब में यहाँ पर Yes Bank Limited में माल उठाया गया है डिलीवरी में। तो आप सोच सकते हैं कि लगातार जो है यहाँ पर डिलीवरी उठाई जा रही है और ये जो डिलीवरी की परसेंटेज मात्रा ये साफ साफ इंडिकेट करती है कि जब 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 Yes Bank में गिरावट होगी और जब जब लोगों को डीप मिलेगा, जो लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से Yes Bank ltd को खरीदे हैं वो और ज़्यादा खरीदेंगे। क्योंकि व्हाट्सएप पे मुझे कई लोगों ने कमेंट किया था कि सर कुछ भी हो जाए, यदि Yes Bank ltd का शेयर दस रुपये पे आएगा तो मैं डबल खरीदूंगा, नौ रुपये पे आएगा तो और खरीदूंगा, क्योंकि लोग जो है लगातार इसमें बाइंग कर रहे हैं। सेल वही लोग कर रहे हैं जो नए नए रॉबिन हुड हैं, जो नए नए स्टॉक मार्केट में आए हैं। तो आपको घबराना नहीं है, आपका पैसा ज़रूर बनेगा, लेकिन आपको बस एक ही चीज़ करना है, आपको इसे किसी भी कीमत पे सेल नहीं करना है, होल्ड करना है, क्योंकि होल्ड के सिवा आपके पास कुछ भी कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।